करेंगे करेंगे टाइम सिरीज बिल्कुल छोटा वाद मिल रहें आज और आज हम एक छोटा से चेप्टर कंप्लीट करेंगे टाइम सिरीज बिल्कुल छोटा है चेप्टर है आपका बिल्कुल इजी चेप्टर है तो जितरा मैं आपको क्लास के अंदर कराऊंगा वो प्रस में थोड़ी से आपको कॉश्चन दे रखे हैं किसी वेरिबल से रिलेटेट मतलब कि Boss देख लिया और्प्रोडक्शन का देख लिया किसी भी चीज़ का डाटा देखां डिफंट प्रिट प्रिडड ए अलग फैंटर को देखना और टाइम सीरीज के अंदर हम क्या करते उसको आनलाईस करते हैं आनलाईस करने के अपने त जो है आपके components का मतलब इसके अंदर हम क्या क्या बढ़ेंगे तो चार factor हैं पहला दूसरा ये तिसरा और ये चोड़ता ये चार factor आपके ठीक है चार factor है उन चारो factor को रीड करेंगे उनके अंदर कौन-कौन से method है और इन चारो method के base पे को एक model त्यार किया हुआ है क्या त्यार किया हुआ है model के दो पार्ट है additive और multiplicative मतलब add करना है multiplicative मतलब multiply करना है अगर आपको बोलता है add कर दो तो चार factor आपके हैं कुन सा T C S I T बोले तो trend trend बोले तो जो simple जो आपका trend है ये first वाला ठीक है simple trend बोल लो या circular trend बोल लो इसको ठीक है फिर C C का मतलब cycle जो एक cycle base पे है S मतलब seasonal और R या I R मतलब random या irregular बोल सकते हैं उसको जो कभी भी हो सकता है तो इन चार फेक्टरों को अगर हम add करेंगे तो additive model बन जाएगा और multiply करेंगे तो जो multiply model बन जाएगा ठीक है आई ले लो चार ले लो आई मतलब irregular और मतलब random एक ही बात है दुनों का तो additive में add करना है multiplication में multiply करना है तो इनके अंदर क्या क्या है देखो थोड़ा सा theoretical portion है थोड़ा सा practical portion है सबसे पहले यह है इसको आप circular या simple trend भी बोलते हो simple method भी इसको बोलते हो तो इसके चार पार्ट है चार पार्ट है चार पार्ट का में लोग चार तरिक्के के आपके question है practical question हमारे दे रहे है history metal के अंदर तो इसके चार प्रेक्टिकल कोशन हम करेंगे अभी पहला है फ्रीहंड करो ठीक है सेकंड है सेमी आवरेज थर्ड है मुविंग एवरेज और फॉर्थ है लिष्ट स्केर में चार पार्ट भी हम करेंगे वह यह जो average है किस तरिक्के से हम निकाल सकते हैं जो simple trend ह प्रेक्टिकल है और कुछ नहीं है इसके अंदर प्रेक्टिकल कोशन अभी करोंगा चार कोशन करेंगे उसके बाद सीजनल वैरेजन की हिसाब से जो चेंज होता है एक तो simple average जो simple तो बेस चेंज होता ही है माली जी आपका कोई काम है आपका कोई business है वह इस तरह के का business है कि यहातो समर में चलता है मिन्टर में चलता है यहाँ घर्मियों में चलता है यह का जैसे कि मालूग ले लो जैसे कि आपका इंवेटर बैटरी का business है ईंवेटर बैरे तो जयो नहीं पिची विए उसके जूरत नहीं पड़ती तो सीजन का तो एफेक्ट पड़ता है ना उसके उपर चीजों के उपर सेकंड रेसो टू ट्रेंड जो रेसो चली आ रही है मालेजीए जो रेसो चली आ रही है भी पिछले साल हमारा आधु आधी हम रही हमब चला रहे ही ज़्यक्रिश साल के बाद में चान साल के बाद में बरी हर तीन सालjon green ज्यादा सेल हो रहा है हर 3 साल बात किसी चीज़ का कम सेल हो रहा है तो रेष्व डाकर नी की साल का मतलब इंस सांघले साल कितना है जो में पि analis तो यह बस थोर्टिकल पॉर्शन है ठीक है आपका स्ट्रेडी मेटल के अंदर बता भी नहीं रखा इसको एक्स्प्रेंट भी नहीं कर रखा वर मैंने थोड़ा थोड़ा आपको एक्स्प्रेंट कर दिया थाकि थोड़ा सा पता चल जाए क्या चीज़ होता है उसके बाद से पहले क्या होता था कि MBA जो है MBA कोर्स जो होता है वह बहुत सारे स्ट्रेंड करते थी MBA का ट्रेंड चला गया फिर बीटेक का ट्रेंड आया ठीक है बीटेक का ट्रेंड चला गया बीटेक इतना नहीं करते लोग अभी आपका जैसे कॉमर्ट साइड में देखो तो जैसे का ट गाडिया है गाडि का देख लीजिए कोई मोडल ऐसा आता है कि वह इसके study metal के अंदर चार पांच लाइनों में वह आप पड़ सकती हो ठीक है उसके बाद random और irregular अचानक से कुछ हो गया अचानक से क्या हो गया जिसे की करोना आगया अचानक से तो यह अचानक से हो गया ना irregular हो गया कभी भी कुछ भी चिजी हो सकती है तो इस टाइम में किसी को खाल बीचानक से बूम कर गया और कई बिजनेस ऐसे बंदी हो गई क्या कंपनिया जिनका मतलब वारे नियारे होगे इस टाइम पे जैसे कि आपका जो तंबखु वेगारा सेल करते हैं टेक है तंबखु वेगारा जो सेल करते हो इस बहुत जैदा जो है बेनिफिट मिला क् प्रिपल फॉर टाइम फाइव टाइम सोग की चीज 500 500 रूब में बेची है तो वो इंडिश्री वोट काम कर गई बाकि सभी इंडिश्री वो लोग से हैं यहां पर तो कुछ ऐसे फैक्टर भी होते हैं जो रेंडमली और इन्रेगुलर बेस पे कभी भी हो जाते हैं जिनका हम कोई अनुमान कोई अंदाजा नहीं लगा सकते हैं तो यह तो आपका theoretical concept था यहां पर आपका क्या होता है इसको क्या वोलता है ट्रेंड टीफोर ट्रेंड यहां पर S4 सीजनल सीफोर सैंक्ल और R4 रेंडम और इन चारो फैक्टर को अगर एड करेंगे तो additive model और multiply करेंगे त तो यह तो मैंने सारे का सारा explain कर दिया अब यह बचाईन की question करने है मसं को और उससे पहले तो आपके बुक के अंदर एक थोड़ा सा example दे रहे है छोड़ा सा page number 19.41 पे थोड़ा सम स्टेडी मेटल देखेंगे और फिर इसके question करेंगे तो स्टेडी मेटल ओपन करते हैं और पेज नंबर 19.41 देखेंगे 19.41 दिकाली फड़ा हट स्टेडी मेटल खुलू तो पेज नंबर 19.41 इस पे आपको क्या दे रखाया मोडल के बारे में बता रखाया दोनों चीजी तो एक question दे रखाया है इसके अंदर आपको बोल रखाया है कि जो trend है जो trend का जो factor है वो कितना दो हजार ये बीजार लिख रखाया आपका हानी बीजार है पीस जार है ये trend का फेक्टर जो है बीजार दे रखाया सीजनल फेक्टर जो है वो 15 रुपे दे रखाया सीजनल फेक्टर कितना दे रखाया 1500 के बाद ये आपका साइंक्लिंग फेक्टर दे रखाया 800 रुपे का साइंक्लिंग फेक्टर जो है 800 रुपे का और ये तो बोल रखाया कि जो trend है बीजार रुपे का सीजनल फेक्टर वो दे रखाया गुड है उसके लिए तो गुड है मतलब पोजिटिवी है और सेंक्लिंग फेक्टर दे रखाया 800 रुपे जो है माइनस का दे रखाया तो हम इसको क्या कर लेते है ब्रेक्ट में लिख लो ये माइनस वाला है और उसके बाद एक फेक्टर और दे रखाया यह फेक्टर आपका 410 रुपे का यह आपका जो रेन्नम वाला फेक्टर है वो और यह क्या दे रखाया इंक्रीज दे रखाया इंक्रीज दे रखाया ठीक है यह जो है इंक्रीज दे रखाया बढ़ जाती है वो चीज़े ठीक है बढ़ जाती है तो तो सबको क्या कर दिया एड कर दिया एंड उसके बाद इसी के बाद दे रखा है आपको एक दे रखाया है अब दिया रखाया है और साइंकलिंग फेक्टर दे रखाया नाइन जीरो और सीजनल का कितना दे रखाया वन पॉइंट वन फाइव दे रखाया तो जैसे के भी बताया था एडिटिव के अंदर आड कर करेंगे जीरो पॉइंट है और अबosit के मृदल है तो इसके अंदर हम क्या करेंगे मृटिप्लाई करेंगे की मृठी वर्यां करेंगे टौइल्ट। बोले तो एटिकर दो मुल्टिकेटी बोले तो मुल्टिप्लाइ कर दो इन्फर्मेशन सारी आपको दिया रिखी होते है कॉश्चिन के अलों तो अभी इसके बाद ये मैथड है इन मैथड को हम उको करना है फिर ग्राफिकल है फिर सेमी एवरेज है फिर मौविंग एवरेज और फिर लिष्ट स्केयर मैथड है तो इनके बारे में देखते हैं तो जितना भी वतार हों बस यह चैप्टर के अंदर ज्यादा नहीं है बिल्कुल छोटा सा हलका सा चैप्टर पर यह है तो अभी कोश्चन देखेंगे हम तो यह है आपका कोश्चन है एका 19.42 पेज पे 19.42 पेज पे है एक्जाम्पल नंबर 19.2.2 यह आपका एक्जाम्पल है तो इसमें लास्टagain YEAR की आपको सेल दे रखिया है और इसमें आपको फ्री हैड मेफ़ड से एक्स्प्लेट करना हैयि इसको तो फ्री हैंड मेफ़ड क्या होता है पहले versuchen想ह्र देख लेता data देखते हैं पहले तो यह year है और यह आपकी सेल तो 2000 से लह लेकिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, और ये 8, तो ये दिरखे 75, ये दिरखे 95, उसके बाद 115, then 65, then 120, then 100, 150, 135, and last is 175. ये आपको दे रखे, तो इसमें आपको एक freehand जो है, वो आपको बनाना है, तो freehand किस तरीक के से बनता है, इसको क्या बोलते है, graphical, graphical या freehand, तो freehand अगर नहीं पता हो, तो graphical तो मुशली सभी को पता होगा, graphical तो मुशली सभी को पता होगा, कि मतलब एक आपको graph बनाना है, graph बनाना है, तो graph ये कहां से start हो रहा है, 2000 से start हो रहा है, ठीक है, कहां से start हो रहा है, 2000 से, तो एक simple सा graph आपको बनाना है, तो जिसी कि मालीजी, 2000 का सन हो गया, और ये चलता जाएगा, कि 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, अब बच्चे पुछेंगे, सर, exam में graph मिलेगा क्या, BT, exam में ऐसा question आएगा, अरे नहीं, बहुत ही rare chance, ऐसा question नहीं आता ना, और घ्राफ मिलता, बस आपसे पूह सकता है, ग्राफिकल मेथड क्या होता है इसके अंदर क्या चिज्जे होती है यह पोसकता है थोड़ा से कोशन दे दिया तो इससे एक्स्प्लेनेशन जल्दी हो जाएगी जल्दी जैना शार्ट कर पाएंगे तो फिस जिरो फिफ्टी ये ले लो 75 ये ले लो हंडर ठीक है या सबसे पहले कितना है से वंट वाइगा सैंटिफाइगा फिर कितना नैनिटीफाई नैनिटीफाय कहा जाएगा रिए यह उसके बाद 115 115 कहा जाएगा ग्राफ होता तो हमको बिल्कुल अच्छे से पता चल जाते हैं कि पॉइंट लेकिन हम यहाप एक अंदाजे से ले सकते हैं उसको 65 जाएगा निर्वाट 50 50 से थोड़ा सा उपर लेते हैं हम इसको फॉर्थ पर जाएगा 120 120 हम 100 से उपर लेते है उसके बाद 5 पर कितना पूरा 100 तो तो निर्वाट 100 जायेगा आपका won 35 और eight पर कितना है 175 यह मैंने 150 और 200 के बीज में इसको लेते है यह हमने continentよति 10 जीस के यह मिलाया इससे मिलाया संभी मिलाया यह मिलाया यह मिलाया यह यह ये इसमी बोलते हैं और फ्रिये करो क्लप हैय। थेकorkशड कैज है तो किस यह में कितना यह भी पता लग रहे है तो कोई mathematical calculation नहीं है इसके अंदर बस आपको graph बनाने इसके अंदर disadvantage क्या इसका एक subjective concept है इसके अंदर different position है different slope है तो एक function नहीं बना सकते मतलब यह नहीं बता सकते कि next year जो है कितनी सेल होगी क्योंकि प्रोपर तरीके से कोई data तो नहीं बना ना कोई simple कि उसके बाद second कोई साथा second था semi average second क्या था semi average यह गिन लिजिए कितने हैं 3 3 6 3 9 हैं कितने यह 3 3 6 9 है ठीक है तो हमको बनाना क्या है हमको करना है semi average हमको क्या करना है ग्रुटरेज का सिंवेरेज करना तो इसमें क्या कर लेते हैं जैसे कि माल लीजिये है टोटल आपके कितनी है यह तो पहले चार लेलो है बादवाले चारक लेलो बीच वाला एक छोड़まあ कोई दिक्त लिए आट हो ते तो पहले चार बादवा ले पांच तो अगर नो और पहली चार बाद वाली चार बीच वाला छो दो करो इनका टोटल करो कर नहीं है तो अगर मिनका टोटल करते हैं तो यह हो गया 170 170 170 170 और यह कितना हो गया 170 और यह हो गया 180 तो 170 180 350 350 डिवाइड बैए 4 तो यह आपका आगया 87.50 तो यह लेना अपने को यहां पर मतलब की 2001 और 2002 के बीच में तो 2001-2002 के बीच में और 87.5 यानि की नियर बाउट अपका यहां पर आज ठीक है सेमी अविरेज उसके बाद लास्ट वुले पर देखते हैं तो इनका अगर हम टोटल करते हैं तो 310, 310, 250, 310 और 250 कितना होए? 560 होगा क्या? हां जी, 560 होगा न? हां जी, 560 डिवाइड बैए 4 यह कितना होगा 115, तो 115 लेना कहां पे लेंगे? 2006 और 2007 के बीच में तो 2006 और 2007 के बीच में यहां पे और 115 लेना यानि कि 100 से उपर जाएगा यह यहां पे आगा अगया तब इन दोनों लाइनों को मिला दो इन दोनों पॉइंटों को मिला दो इन दोनों पॉइंटों को मिला दो इन दोनों पॉइंटों को मिला दो यह अंदाजा अंदाजा जितन तो semi average में क्या करना है धिवा रखने आपको कि starting वाले लेलो average बाद वाले average लेलो अगर आपके 9 हैं तो पहले 4 बाद वाले पहले चार दस है तो पहले पाच बाद वाले पाच तो पहले चार के अवरेज लिए 87.5 आगी लेना कहा है 2001 और 2002 के बीच में ऐसे यहां पर यहां पर ड्रो करते हैं और लाइन के बीच से आगे तो यह आपका second method हो गया कौन सा method of semi average अब कौन सा रहा moving average and least scale method तो उनके बीक के question अभी हम करते हैं तो देखते हैं कि कॉश्चन कि अधि जब मोविंग एवरेज है तो एक्जामपल नम्बर है 19.2.4 आपके स्ट्री मेटली के अंदर तो मोविंग एवरेज मैं आपको थ्री यहर मोविंग एवरेज इस तरीके से कोई भी दे सकता है तो पहले हम यह थ्री यहर मोविंग एवरेज कर रहे हैं एक्जामपल नम्बर मैंने बताया 19.2.4 तो इसके अंदर 2004 से लेके 2012 तक यह दे रखे हैं 2004 से लेके 2012 तक तो 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, लास्ट इस टूथाउजन त्वेल एन नम्क क्या जो वेजीज है वेजीज दे दे शेल दे प्रोडक्शन दे दे कुछ भी दे तो यह है 1200, 1500 और फिर 1400, 2006 में 1750, 1800, 1700, and last three is 1600, 1500, and last one is 175, तो आपको बताने three year moving average तो three moving average जैतो three three के यह क्या बना लो, block बना लो, three three के क्या बना लो, block बना लो, फिस तरिके से एक छोड़ते जाओ, एक लेते जाओ, तो यह अपने को कितने बनाने, 3-3 के बनाने, क्योंकि 3 year moving average है, तो अब इन तिनों का total किया, तो पहले तिनों का total किया 2100, अब ताली सो तिनों का total है, पर लिखे किस के के सामने तो जो बीच वाले उसके सामने लिखे दो एक तालश हो ठेक है तो ये हो गया थ्री एर थ्री एर्स मॉविंग और यह क्या टोटल है ठीक है तिनो का टोटल किया है इसके सामने लिख दिया यहां पर कुछ नहीं आएगा और यहां पर कुछ नहीं आएगा क्योंकि बीच वाले के सामने लिखूँ तो अगर हम इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो यह क्या आ जाएगा 3 years moving average आ जाएगा क्योंकि हम इसको क्या करने वाले हैं 3 से डिवाइड करने वाले तो इसको 3 से डिवाइड किया तो 1366.67 आगे 1550 फिर 1650 क्या है चलते जाएगे 1750 1700 1600 और 1600 1600 1616.67 तो यह आपका अंसर आपके पास आ गया और क्या अंसर है यह 3 year moving average है समझें आया concept क्या था तीन-तीन को जोड़ते जाओ एक छोड़ दिया अगले वाले लिए फिर एक छोड़ दिया फिर नेस्ट वाला लास्ट वाला फिर लेटे जो और बाद में total किया वे तो फर्स्ट वाले और लास्ट वाले में कुछ नहीं आएगा उपि त्री से आपने डिबाइड कर देगा अगर यहां पे त्री किसे देंग है फाइव एर अविर एवरेज हूँ सब्सक्राइब कर दोड़ासा फ्रक आजाएगा तो एक ये कोशन हम कर रहे हैं, कि फोर ये में हम क्या फरक जो है उसके अंदर करने वाले। ठीक है तो जितने भी प्रैक्टिकल में सारे किसारी करा रहा हूं आपको ताकि कोई डाउट नहों छोटा से चेप्टर है समझ में आजाए सारा बर्डन आ हो आपके उपकर क्योंकि सिले में जो आपका रिविजन भी चल रहा है तो काफी बच्चे बोलते हैं सब टाइम नहीं मिल पा रहा है तो इसलिए मैं इस त्रीक किसे करा रहा हूं ताकि आपका होंवर्क आपने जैदा यह और वेजिज तो यह दिर्खे 2005 से लेके आपका दिर्खे 2012 तक 2006 2007 2008 2009 2010 2011 and last one is 2012 and यह का वेजिज दे रखा है वन वन फाइव जीरो देन वन फाइव जीरो नेश्ट वन फ्री टू जीरो देन नेश्ट वन फो डबल जीरो 1300 1320 तेरो सो बीस पंदरास वां सत्रास यह है तो इसमें पता ना फोरियर मोविंग एबरेज तो फोरियर में आपको क्या करना है वही फोर फोर का टोटल करना है पहले फोर का टोटल किया फिर एक छोड़ दिया फिर फिर अगले वाला फिर एक छोड़ दिया फिर अगले वाला फिर एक छोड़ दिया फिर अगले वाला फिर एक छोड़ दिया फिर अगले वाला करते जैब कोई सेंग चीज करने हैं दिकत कहाँ अगर हुम टोटल करेंगे तो यह आपका का आएगगा हैं लिखी किसके सामने अगर थ्री यह का टोटल करते हैं तो पीछ वाले के सामने लिख लो कोई दिक्कत ही आगर 5 टोटल करते हैं तो भी पीच वाले के सामने लिख लो कोई दिक्कत में है लेकिन अगर फॉर येर का टोटल करते हैं तो लिखे किसके सामने तो किसी की भी सामने नहीं लिख सकते हैं तुमको यहां बीच में लिखना होता है यानि कि 2006 और 2007 के बीच में लिखना होगा 2006 और 2007 के बीच में लिखना पड़ेगा तो भी आपका अंसर नहीं बनेगा यहांपे फिर अगर नेस्ट करेंगे तो यह पिछले बाला छोड़के अगले बाला टोटल लेंगे तो वो इन चार सालों का होगा तो कहां लिखना पड़ेगा 2007 और 2008 के बीच में तो यह बनेगा आपका बावन सो सत्तर ठीक है फिर इन दोनों के बीच में आएगा और यह बनेगा आपका त्रेपन सो चालिस फिर इन दोनों के बीच में आएगा और फिर आपका बनेगा पचपन सो बीस और फिर इन दोनों के बीच में आएगा और फिर यह आपका बनेगा 582 ठीक है बस last time ले 2 चुट है अब यह बीच में आया बीच में आया तो गडबर होगी बीच में आया तो गडबर होगी किसी एर के सामने तो आना चाहिए ना यह अब ये तो किसी भी एर के सामने नहीं आ रहा तो इसके इसके अंदर हम क्या करेंगे ठीक है इसके इसके अंदर क्या करेंगे तो ये गड़बड वाली बात है तो इसके अंदर हम और क्या कर सकते है तो अब देखे तो अब हम क्या करेंगे फिर दो-दो का टोटल लेंगे ठी 10,610 फिर आगया 10,860 और फिर आगया 10,11,11,340 अब इन दोनों के 26,27,27 और इन दोनों के बीच का total यह हो गया, हुआ क्या है है हुआ हम इसको डिवाइड करेंगे 27 के सामने लिखा जाएगा अब कितने से करना है पहले आज का total 6 कि यान कि cha 6 नि करना यहां पर, 6 नहीं करना यहां पर हैं पर है फॉर से तो four से डिवाइड करना तोकु से डवाइड करना था उसको डवाइड कर देंगे इट से तूरे सभी को अकर एट से डवाइड करेंगे तो वारह सो अठान sırव रूपे पिछत्तर पैसे करद्ट गैंक तो जीटा से डवाइड करते जाओ है तो तेरा 26 202 पांच को नेश्ट 1357 पॉिंट फाइव जिरो और 1417.50 अभी किस किस के सामने आ गया यह आ गया 2000 2007 के सामने 8 9 10 यह 8 का यह 9 का और यह 10 का इस तरीके से आ गए तो पहले दो छोट गए आपके और लाज्ट वाले दो छोट गए तो इसमें आपको ऐसे करना पड़ेगा आराग आपको फॉर यह का पूझे तंब ऐसे करना पड़ेगाफ अगर आपको टू का पूझे टू यहर कका तब भेसे करना पड़ेगा क्यों कि दोनों का टोटल और करकी अगर i, का फॉटल का कॉठ्ज करके दो से डिवाइड करोगे तो इंके बीच मैं आ आप आएगी जब आपसे 4 का पूछ लेगा तो 4 के बाद क्या करना पड़ेगा एक बार टोटल करके एक बार और डिवाइड करना पड़ेगा और उसके लावा कुछ नहीं क्योंकि वो बीच में आ गया बीच में तो कोई यह नहीं है तो किसका अंसर निकला है June Rim parity Regression के अंदर दिखा हुआ साहता हुआ अमी amabadi Regression का जब question किया थाना correlation limitation के अंदर तब यह दिखा हुआ लिष्ट scale method。 इस method के अंदर क्या है? मैं बताए तहूं आपको क्या करना है? तो example number 19.2.7 और यह आपका least scale method है? तो इसके अंदर आपको दे रखा है year दे रखा है च्छोटा कोश्चन है 2005 से 2010 दे रखिया है 2005 2006 2007 2008 2009 और 2010 और इनकी जो सेल दे रखिया है वो आपको दे रखिया है 70 80 96 195 और 140 यह आपको सेल दे रखिया है तो इसमें आपको लिस्ट केर मेथड़ आपको बताना है ठीक है जी तो लिस्ट केर मेथड़ क्या है यहाँ पर तो यहाँ पर आपको मतलब क्या बोल सकते हैं कि निकालना क्या इसके अंदर 2012 की शेल निकालेंगा 2012 की शेल इसके अंदर निकालें ठीक है तो इसमें एक्वेशन बनेगी y इकवल टो a प्लस b x a प्लस b x ठीक है यह आपकी एक्वेशन बनेगी तो कहने का मतलब आपको a और b की वैल्लू आपको find out करनी है तो A क्या बनेगा तो यह आपका X है और यह आपका Y है यह आपका X है और यह आपका Y है ठीक है इसको X मानना है और इसको क्या मानना है Y मानना है तो A की जो value है A की value है summation Y, Y में N यह है आपकी A की value summation Y, Y में N और B की value है summation X, Y divided by summation x square divided by summation x square ये value है आपकी ठीक है टो ये value है आपके summation x square ये आपकी value है कि इसकी b की है तो ये आपको sol करने सबसे पहलेните probability summation y इसका total कर लेते हैं चलो ये तो question के अंदर पूछ रहा है इसका total करते है το ये आजएकर summation y और इसका total आएगा आपका 555 आएगा तोट और है कितने दो च्यार और छे पानसो पच्पन को अगर हम 6 से डिवाइड करते हैं तो ये 90.92.5 आ रहा है 92.5 तो 92.5 आ रहा है ये आपकी A की वेल्यू आगी अभी हमको चाहिए B की वेल्यू चाहिए अपने को कौन सी वेल्यू चाहिए B की वेल्यू चाहिए अब कैसे आएगी B की वेल्यू तो पहले तो अपने को क्या निकालना पड़ेगा अभी हमको क्या चाहिए एक तो X-B चाहिए और एक AX का चाहिए एक y चाहिए और एक क्या चाहिए x क्या अब यह जो है अपने को x अभी तो नमबर तो भोत जड़ा हो गए तो जैसे हम dx की बाद करती है तो हम dx निकाल लेंगे यहापे क्या निकाल लेंगे हापे dx निकाल लेंगे तो कहने का मतलब अब आब इसको हम लिख सकते हैं क्या submission dx dy ठीक है और निचे summation dx square, summation dx square यह हम इसको लिख सकते हैं तो अब देखो क्या करना है अब अगर इनका average करते है तो यह average आएगा 2007.5 ठीक है तीन उपर छोड़े तीन उपर निचे छोड़े इसके बीच में आएगा तो अगर हम dx निकाल लें यहां से तो इसमें से माइनस चला गया तो माइनस 2.5 माइनस 1.5 माइनस 0.5 0.5 फिर कितना बचा 1.5 और 2.5 हो गया यह अब क्या करना है अब तो अब इसके बाद देखो अब इसका क्या करना है डेक्स हो गया अब इसका स्केर करना पड़ेगा अब इसका क्या करना पड़ेगा तो इसका स्केर करो इसका square करो अब study metal के अंदर क्या दे रखा है study metal के अंदर यह दे रखा है बे तो point में इसका square करेंगे तो length ही पड़ेगा तो इसको इन्होंने क्या कर लिया 2 से multiply कर लिया ठीक है और फिर उपर भी 2 से multiply हो जाएगा निचे भी तो इसका effect खतम हो जाएगा तो आप direct भी कर सकते हो इसको कोई दिक्कत नहीं है मतलब कि अगर आप इसका square करो और इसकी multiply इसकी multiply किसके साथ कर दो y के साथ कर दो इसकी multiply आप किसके साथ कर दो y के साथ कर दो तब भी आपका वही answer आएगा तो देखो हम book वाले method से कर लेते हैं सिधा कर लो कोई दिक्कत नहीं है तो इसका 2 से multiply कर लो पहले ताकि थोड़ा easy हो जाए तो 2 से multiply करा तो क्या आगाई है minus 5 minus 3 minus 1 य आगया 1, 3, 5 और इसका square करेंगे तो कितना आगया 25, 9, 1, 1, 9, 25 इसका total कर दो 9 और ये 10 35 और ही आगया आपका 70 ये कितना आगया 70 ये होगे आप क्या चाहिए x और y चाहिए x और क्या चाहिए y चाहिए तो इसके और इसके multiply हम कर floss ठीक है इसके और इसके multiply हम कर देंगे अश्चरली जूर्त मेए कि इसका भी dy आपको लेना है कोई जूर्त मेए direct x भी ले सकते हैं एक formula और हम नहीं किया तो इसके और इसके multiply किया minus 350 और minus 240 minus 96 100 और यह आपका हो गया 25 and 570 और इसका total अगर आपने किया यह आगया 269 269 बिल्कुल से मैथड जो मनें regression के अंदर किया था वही method इसके अंदर यूज कर सकते हो कोई दिक्केत वाली बात है नहीं है बिल्कुल सब्सक्राइब बस इसमें क्या करक्ता है कि इसमें जो वाई उसका तो डिवाई लिया ही नहीं ठीक है और जो है यहां पर टू से multiply करका है कोई जुरूर नहीं है आप basic से करोगे तब यूत नहीं आएगा तो बस यह डिवाइड कर तो यह आगया 269 और यह आगया सब्सक्राइब तो थोड़ा सब्सक्राइब करके देख लेना इसमें से पता चल जाएगा और यह आपका रहा है 3.843 तो आपके एक्वेशन बनगी 92.5 प्लस 3.843 एक्स क्या एक्वेशन बनगी एक्स बनगी अब साथ है तो अभी अपने को बताना किसका है अपने को बतान अब दो हजार बारा का 2012 का बताने आपको तो अगर आपको 2012 का बताने है तो यह बताओ एक्स कितना हो गया जो एक्स है वो आपका कितना हो गया ठीक है अब एक्स तो स्टार्टिंग से गिना जाएगा तो एक्स तो स्टार्टिंग से गिना जाएगा ना यह वन यह टू यह ये 3, 4, 5, 6, ठीक है और उसके बाद अपने को किसका बताने 2000, 2012 का बताने और वो के अंदर एकसे ले रखा 9, एकस 9 कैसे आया भई, एकस तो 9 नहीं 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 आएगा हाँ जी, जो स्टेडी मेटल उसके अंदर 9 नहीं रखा, 9 कैसे ले रखा इसने, क्योंकि हमने जो एवरेज लिया वो यह लिया न, 2007.5 उसके लिए अंसर आया, तो इसका और इसका डिफिरेंस कितना आ गया, साड़े चार साड़े 4 साल आ गया, तो multiply दो कर देंगे, तो 9 नहीं आ जाएगे, multiply दो क्यों किया, क्योंकि हमने presidency कि था किया था, last में फीर कर लिया, अगर हम अगर हम यहां two से multiply नहीं करते तो कोई बात में solve करो तो फिर x भी क्या ले लेना साधे 4 ले लेना बिल्कुल same answer। तो 92.5 प्लस 3.843 और यहां पर कितना आ गया 9 तो यह put कर रहा तो आप अंसर आ गया 126.59 126.59 तो बस इसमें question थोड़ा सा बताना था कि बुक के अंदर क्या लिख रख है और कुछ नहीं है समझाने वाला इसके अंदर तो बस एक चीज़ तो यहां कि इसको 2 से multiply कर रहा है बाद में भी मनें इसको 2 से multiply कर दिया अगर इसको 2 से multiply ना करते है तो इसको भी 2 से multiply नहीं करना था तब भी answer आपका क्या आएगा सेम आएगा ठीक है अच्छा दूसरा हमने इसको छोटा कर लिया छोटा क्यों कर लिया डी एक्स निकाल लिया क्यों ताके question जो है हमारा क्या हो जाए easy हो जाए एक्स का जो यहां पर effect पढ़ा है regression वाले chapter के अंदर मैंने आपको method बता रखे हैं और central tendency dispersion के अंदर आपको method बता रखे हैं तो वही वाली चीज़ी हैं सारी उसके बाद थोड़े सा question ओ रहे हैं तो इनके बारे में भी देखते हैं यह करते है question 19.2.9 यह question देखो क्या है हाँ जब एक example है 19.2.9 इसमें seasonal indices बताना है क्या है तो थोड़ा सा मैं करके बताता हूँ एक तो हम यह question करते हैं और एक इस एक इस नेश्ट है सारा यह मैं सोचना कि जो theoretical portion है वो आप पढ़ोगे तो आप sensor होना चाहिए हो क्योंकि इसकी theory इतनी नहीं दे रिखी जितने question दे रिखे बनाके तो यह आपको त्यार ही करना है अगर कोई question पूछा जाएगा तो इनी question में से आप से पूछा जाता है बिल्कुल सेम जो है डि जैसे कि मैंने पहले बताया कि कुछ chapter उसकी theory जो है आपको करनी पड़ेगी जैसे question से भी करनी पड़ेगी यह भी उनी chapter में से थोड़ा सा है तो इसके अंदर quarter दे रखे है चार and year दे रिखे 23456 ठीक है three four five six आपको quarter दे रखे है तो two thousand three से लेके two thousand seven तक two thousand three two thousand four two thousand five two thousand six and two thousand seven ठीक है और एक quarter दे रिखे है first second third और fourth quarter दे रिखे है तो इसमें तो पहले दुसरे का तो देई ने रखा यह दे रिखे 11 यह भी दे रिखे 11 12.5 16.8 11.2 10.5 next 13.5 15.2 11 or 13.3 next year 11.3 15.5 देर के 13.1 12.4 जी देर के आपका 14.5 यह दिर के 15.3 और यह दिका 15.3 और यह दिका 15.2 मतलब कि 2003 के बीच में से ले रखाया कहां तक 2007 के 20 कोई बात नहीं 4-4 साल हो गई quarter हो गई 4 कोई दिक्कत नहीं है तो पहले क्या करेंगे हम इसको quarter wise ही करेंगे इनका total कर देते हैं इनका total कर देते हैं अगर इसका total करा तो यह हो गया कितना हो गया यह आपका 51 अगर इसका total करा तो नैस्ट वाला किया तो 53 नैस्ट वाला किया टोटल तो 52 अनुसे नैस्ट टोटल किया तो 54 यह हमने total कर दिया है total कर दिया तो 4-year का है quarterly total है यह तो quarterly क्या है total और अपने को करने quarterly average तो 44 से डिवाइड कर देंगे तो 12.75 इसको किया फॉर से तो 52 13 13.25 योगे 13 और योगे 13.5 यह आगया आपका ठीक है अब अब क्या करने आपको कि यह average आगया quarterly average हो गया अब जो quarterly average हुआ है अब निकालने आपको average of quarterly average average of quarterly average मतलब यह जो average आया है इनका भी average तो अगर इन सभी को total अगर हम करते हैं तो 13 13 13 39 39 और 12 51 51 52 52.5 52.5 डिवाइड बाए 4 तो यह आगया 13.125 13.125 इसके बेस्पीन सबको देख लो कैसे 12.75 डिवाइड बाए 13.125 multiply 100 सारे के सारे ऐसे करने हैं तो यह indices बन गया है इंडेक्स बोल सकते हैं उसको इंडेक्स के अंदर यही तो क्या था हम ने ठीक है और यहां पर 13.25 डिवाइड बाए 13.125 multiply 100 13 डिवाइड बाए 13.125 multiply 100 लास्ट बन इस 13.5 डिवाइड बाए 13.125 multiply 100 यह आपके अंसर आ जाएंगे बस आपके सामने तो इस तरीक के से करना था आपको कोश्चन यह आपको बोल के सीजनल इंडेक्स इस तरीक के से करना था एक नेस कोश्चन हो रहे है उसके अंदर वो कोश्चन और करते हैं बस लास्ट अब आपके आप खुद ट्राई कर सकते हो वैसे कुछ भी नहीं इस कोश्चन के अंदर 5-year moving average है 5-year moving average है तो हमने पताया पहले 3-year का किया था उससे तरीक के से 5-year का करना है बट इसके अंदर एक वेटेज हो रहे है वेटेज ने रखे है 1132 सहद आपकी बुक में नहीं लिख रखा हो तो 11321 है 11321 यह कोश्चन और देखना है बस आपको और फिर आप बाकि जो कोश्चे ने कर सकते हो सारे का सारा चेप्टर जो आपका यह complete होजने कर देगा थोरी थोड़ी सी आपको प्रीड करने पड़ेगी कोई थोरी का कुछ समझ में ना है थोरी में कहा लिखावा तो वो पढ़ लेगा वो मतला डाउट ले लेना उसमें तो फाइव यह बेटीज मुविंग एवरेज तो यह दे रखे यह दे रिखे टैन यह दे रिखें वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन इट नाइट नाइट ने और शेल्ज दे रिखिया है 40, 33, 72, 81, 76, 68, 91, 87, 98, 97 तो फाइव यह मोविंग एवरेज लेना है तो वही 55 यह लेना है एक छोड़ते जाओ, एक लेते जाओ, एक छोड़ते जाओ, एक लेते जाओ, एक लेते जाओ, एक छोड़ते जाओ, एक लेते जाओ, एक छोड़ते जाओ, और एक छोड़ते जाओ ठीक है अब इनका total तो करना है लेकिन total के अंदर भी वेटिज लगाने है 11321 यानि कि इसको 1 से multiply इसको फिर 1 से 1 से 3 से 2 से 1 से और divide कितने से करना है ठीक है डिवाइड करना है 11321 तो इसका total कितना हो गया 8 8 से डिवाइड करना जैसे कि 40 मुल्टिप्लाइ 1 लिख देता हूं में एक का 33 मुल्टिप्लाइ 1 72 मुल्टिप्लाइ 3 81 मुल्टिप्लाइ में 2 and 76 मुल्टिप्लाइ तो यह होगया 40 33 यह होगया 216 162 और यह 76 डिवाइड करना है 8 से तो इसको अगर आप करोगे तो यह आजएगा 65.8 अठीक है इसे तरिक के से यह करने आपको सारे स्टड़ी मेटल के अंदर देखोगे तो आप समझ में आ जाएगा ठीक है जो चीज बताने वाली थी वो मैंने इसके अंदर बता दिए तो जो एक्जामपल नंबर 19.2.11 वो 19.2.9 एक्जामपल नंबर 9 और एक्जामपल नंबर 11 बिल्कुल सेम है तो आप कर सकते हो एक्ज क्प्लीट हो गया चैप्टर पूरा थोड़ा सा थेओरी रीड करो इसके अंदर को डाउट है तो फिल पूछ लेना तो अभी हमारा रिजिनिंग क्प्लीट हो गया सारा तो अभी रह गया एक स्टेटिकल डिसक्रप्शन ओव डाटा तो नेक्ट लेक्चर के अंदर करेंग क्प्ला बाटा याइए लग हुआँ नेक्व बाट लुगर लेक्ट हर जा और हो अजर भी हमारा तो आटा धिसक्रप्शन ओव लेक्ट ऊवे लेक्टर करेंगा लेक्दर्व लेक्टर मंपने करेंग